शनिवार को दरअसल कंपनी के नतीजे आएँगे। रिजल्ट से पहले CNBC Awaaz दे, देश के दिग्गज बैंकों का Reality Check आपके लिए लेकर आया है। और टेस्ट के क्या नतीजे निकल कर आ रहे हैं, इसी के लिए आप जोड़ते हैं सुमित मेहरोत्रा को, जिन्होंने तमाम दिग्गज बैंकों का एनालिसिस किया और पेश है वो पूरी तस्वीर अब आपके सामने।
देखिए, अगले हफ्ते से बैंकिंग के नंबर्स आने शुरू हो जाएँगे और इन नंबर से ठीक पहले किस तरह के आंकड़े हैं, किस तरह की पोजीशनिंग है, कोशिश की हमने पाँच बड़े बैंकों को सामने रखे कि किस तरह से आप इनको प्ले आउट कर सकते हैं। ये कुछ आंकड़े जो कि शुरुआत के नंबर्स हैं। hdfc bank 16 अप्रैल को अपने नतीजे जारी करेगा, icici bank 23 अप्रैल को और axis bank में करीब करीब 28 अप्रैल को अपने तिमाही नतीजे जारी करेगा। नंबर्स से पहले कोटक महिंद्रा बैंक जो सिचुएशन सिनेरियो है, जो बाजार में अनुमान लगाया जा रहा है, वो आपकी स्क्रीन पर है। चालीस परसेंट, तीस परसेंट की ग्रोथ यहाँ पे वाई वाई बेसिस पे कोटक महिंद्रा बैंक में है और तीन परसेंट के आसपास की सीक्वेंशियल ग्रोथ बाजार अनुमान लगाकर चल रहा है। hdfc bank अट्ठारह साढ़े अट्ठारह परसेंट की वाई वाई ग्रोथ और सीक्वेंशियल बेसिस पे करीब करीब छह परसेंट का डिक्लाइन जो कि मार्केट्स इनके मुनाफे में मानकर चल रहा है इस तिमाही के अंदर। icici bank के केस में छियालीस परसेंट की एक मुनाफे की ग्रोथ और चार परसेंट के एक सीक्वेंशियल बेसिस पे आप ग्रोथ का अनुमान लगा सकते हैं जो कि एचडीएफसी से बेटर है। icici से बेटर है axis bank की ग्रोथ, जहां पे इक्यावन परसेंट के आसपास की वाई वाई ग्रोथ और करीब करीब बारह परसेंट की सीक्वेंशियल ग्रोथ यहां पर देखने को मिल सकती है इस तिमाही में। और इन सबसे बेहतर है एसबीआई की ग्रोथ, जहां पर पैंसठ परसेंट के आसपास की एक वाई वाई बेसिस पर और सीक्वेंशियल बेसिस पे सत्ताईस परसेंट के आसपास की ग्रोथ का अनुमान बाजार लगा रहा है। तो मोटा मोटा आंकड़ा नहीं कहता कि सबसे बेहतरीन नंबर जो होंगे वो शायद इस तिमाही में एसबीआई की तरफ से आते हुए दिखाई पड़े या निजी बैंक में आप आईसीआईसीआई और axis bank की तरफ से देख सकते हैं। अच्छा, हायर लेवल से क्या ईज आउट हुआ है? कोटक महिंद्रा बैंक करीब करीब बीस परसेंट अपने हायर लेवल से टूट चुका है, तैंतीस के मल्टीपल पे कामकाज कर रहा है। बहुत ज्यादा वैल्यूएशन में पी इस्तेमाल नहीं होता, लेकिन फिर भी मोटे मोटे आकलन के लिहाज से आप ये मान सकते हैं कि hdfc bank चौदह परसेंट अपने हायर लेवल से ईज आउट हो चुका है, जो कि अभी तेईस के मल्टीपल पे कामकाज कर रहा है। icici bank भी करीब करीब डबल डिजिट में एक फॉल दिखा चुका है और ये भी बीस से चौबीस के मल्टीपल पे अभी ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। वैल्यूएशन के लिहाज से थोड़ा सस्ता आपको दिखाई पड़ेगा axis bank. हायर लेवल से आठ परसेंट फॉल के बावजूद ये शेयर महज उन्नीस के मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है। और सबसे सस्ता आपको दिखाई पड़ेगा एसबीआई, जो कि हायर लेवल से सिर्फ छह परसेंट नीचे है, लेकिन उसके बावजूद भी बारह के मल्टीपल पे कामकाज कर रहा है। तो वैल्यूएशन के लिहाज से भी आपको बेटर साइड पे दिखाई पड़ेगा एसबीआई और axis bank. अच्छा, पांच साल की मुनाफे की ग्रोथ सबसे बेहतरीन रही है कोटक महिंद्रा बैंक की, चौबीस परसेंट के आसपास की, और इसके जो चार साल का एवरेज एनपीए वो करीब एक सवा परसेंट के आसपास है। hdfc bank बीस परसेंट की मुनाफे की एक बढ़िया डिसेंट ग्रोथ और एनपीए बिल्कुल फ्लैट, एक चौथाई फीसदी के आसपास के नेट एनपीए उन्होंने पिछले चार साल के एवरेज में रखे हैं।
icicici bank में पांच पिछले पांच साल में करीब तेरह परसेंट के आसपास ही ग्रोथ रही है और एवरेज एनपीए ढाई परसेंट के आसपास रहा। वहीं अगर आप axis bank की सिचुएशन देखेंगे तो वहां डी ग्रोथ आपको दिखाई पड़ेगी पिछले पांच साल में और जो एनपीए का आंकड़ा था वो दो परसेंट के आसपास देखने को मिला एवरेज पिछले चार साल का। इसके अलावा एसबीआई जहां पर भी एनपीए का आंकड़ा थोड़ा हायर साइड पर रहेगा, ऑब्वियसली बात है पीएसयू बैंकिंग है, लोन डिसबर्समेंट ये कहीं अलग अलग सेक्टर्स के अंदर होते हैं, लेकिन मुनाफे का ग्रोथ बारह परसेंट के आसपास है। तो यहां आपको बेहतर दिखाई पड़ेंगे hdfc bank, icici bank, जिनको आप देख सकते हैं। एक पूरा विश्लेषण आपकी स्क्रीन पर है जिसमें कोटक महिंद्रा बैंक इकतीस परसेंट इस तिमाही के अंदर ग्रोथ का आप अनुमान लगाएंगे, तीन परसेंट सीक्वेंशियल बेसिस पे। hdfc bank साढ़े अट्ठारह परसेंट डी ग्रोथ इस क्वार्टर के अंदर आने का अनुमान है। icici bank छियालीस परसेंट, चार परसेंट के आसपास की सीक्वेंशियल ग्रोथ की बातचीत है। एक्सिस और एसबीआई जो कि सबसे बेहतरीन नंबर्स दे सकते हैं। तो ये रिजल्ट का आकलन और आखिरी में वैल्यूएशन का पैरामीटर आपकी स्क्रीन पर। सबसे सस्ता वैल्यूएशन के लिहाज से एसबीआई, एक्सिस, icici, एचडीएफसी और सबसे महंगा कोटक, डिस्पाइट ये बीस परसेंट का फॉल दिखा चुका है। तो ये पैरामीटर्स आपके सामने रखे गए हैं, नंबर्स हैं और नंबर से ठीक पहले आप इन आंकड़ों का के आधार पर अपना एक इवैल्यूएशन कर सकते हैं।
तो ये नंबर्स आपके सामने सुमित।